gadar 2 फिल्म ने Sunny deol की लाइफ में बहुत कुछ बदल दिया है। Sunny deol के साथ gadar 2 के बाद बहुत ऐसी चीज़ें हो रही है जो पिछले कई सालों में उनके साथ नहीं हुई, जिसमें से एक चीज़ है Shahrukh khan से बात, Shahrukh khan से दोस्ती। फिल्म Darr आई थी ईयर 1993 में और तब Sunny deol को लगा था कि उनके साथ यश चोपड़ा और Shahrukh khan ने मिलकर धोखा किया है। तब से Sunny deol ने यशराज फिल्म्स और Shahrukh khan दोनों से दूरी बनाए रखी। 30 साल में कभी भी सनी ने ना शाहरुख का नाम लिया, ना शाहरुख से बात की और ना ही वो दोस्ती वैसी हो पाई। लेकिन अब gadar 2 के बाद सनी और शाहरुख ने पैचअप कर लिया है। इस बात की कंफर्मेशन खुद Sunny deol ने दी है। इससे पहले तो शाहरुख ने ही खुलासा कर दिया था अपने एक फैन को कि उन्होंने gadar 2 फिल्म देखी है और उन्हें ये फिल्म बहुत पसंद आई है। अब Sunny deol ने एक इंटरव्यू में ये खुलासा किया है कि Shahrukh khan से उनका पैचअप हो गया है। Shahrukh khan ने गदर फिल्म रिलीज होने के बाद उन्हें कॉल किया और जिस तरह के कलेक्शंस gadar 2 के हो रहे थे उसके लिए उन्होंने बधाइयाँ दी। Sunny deol ने यह भी बताया कि Shahrukh khan ने फिल्म देखी है और सनी ने शाहरुख के साथ-साथ Gauri के साथ भी बातें की। बहुत अलग-अलग चीज़ों पर इन दोनों में आपस में डिस्कशंस हुए। कुछ इस तरीके से शाहरुख और सनी का फाइनली पैचअप हो चुका है 30 सालों बाद। बात करें शाहरुख और सनी की तो दोनों ही फिल्म इंडस्ट्री के शानदार एक्टर हैं, दोनों ही सुपरस्टार्स हैं और दोनों का फिल्म इंडस्ट्री में अपना अपना ओहदा है। जब इतने बड़े लेवल पर दो एक्टर्स होते हैं और उनके बीच प्रॉब्लम्स होती है तो उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व होते होते भी सालों लग जाते हैं और ये हमने अब देखा है। क्या आप खुश हैं शाहरुख और सनी के एक होने के बाद? वेल, आप जब शाहरुख और सनी का पैचअप हो गया है तो क्या आप चाहते हैं कि gadar 2 की तरह Darr 2 की भी प्लानिंग हो जाए? और अगर आप चाहते हैं कि Darr 2 बने तो ये भी सजेस्ट कीजिए कि सनी और शाहरुख के अलावा फिल्म में एक्ट्रेस कौन होनी चाहिए। ओरिजिनल फिल्म में जूही चावला एक्ट्रेस थी, नई फिल्म में कौन एक्ट्रेस होनी चाहिए?